हेलो गाईज, बेस्ट्रों डिजाइन सॉल्यूशन में आपका स्वागत है तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक नए घर का डिजाइन जो की 3BHK है यह घर 25 फिट बाई 30 फिट के प्लोट डैमेंशन में डिजाइन किया गया है और इस घर का औरियेंटेशन साउथ फेसिंग है और इस घर की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट 15 से 20 लाग रुपए के बीच में आएगी तो अब चलिए मैं आपको हमारे इस घर का 3D इंटीर वाक थूर दिखाऊंगा उसके बाद मैं आपको 2D प्लान समझाऊंगा और इसके बाद मैं आपको 3D प्लान दिखाऊंगा तो अगर आपको हमारे इस घर का 2D प्लान चाहिए तो वीडियो कौन तक जरूर देखें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे हमें कॉन्टेक्ट जरूर करें अब सबसे पहले मैं आपको दिखाने वाला हमारे इस घर का 3D इंटीरियर वाक थ्रू तो यह आजाता है हमारे घर का में गेट और में गेट से घर का व्यूँ कुछ ऐसा दिखने वाला है आगे बढ़ते हैं तो यह आजाता है हमारा पार्किंग एरिया और यही राइट हैंड साइड आजाता है हमारा ग्रीन स्पेस और उसके आगे आजाता है हमारा कॉमन टॉलेट जो की आउटसाइडर्स के लिए यह टॉलेट प्रोविजन दिया गया है क्योंकि यह क्लाइन्ट की डिमांड थी यह आजाता लिविंग एरिया का गेट यह आजाता है कॉमन टॉइलेट जो की ग्राउंड फ्लूर का रहेगा यह आजाता है हमारा किचेन एरिया और यह जो गेट आप अभी देख रहे हैं यह गेट यूटिलिटी एरिया के लिए एक्सेस प्रोवाइड कराता है यह आजाता है बेडरूम वन तो यह था हमारे ग्राउंड फ्लूर का 3D इंटिरियर वाप्ट्रू अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ हमारे फ्र्स्ट फ्लूर का 3D इंटिरियर वाप्ट्रू यह आजाता है हमारी स्टेर केस और उपर पहुंसते ही सबसे पहले आजाता है हमारा आउटडोर सिटिंग एरिया और यहाँ पर हमने एक वर्टिकल ग्रीन वाल का भी प्रोविजन दिया है यहाँ से व्यूँ कुछ ऐसा दिखने वाला है यह आजाता है हमारे फ्र्स्ट फ्लूर का कॉमन टॉइलेट यह आजाता है बेटरूम टू का व्यूँ और यह आजाता है हमारे बेटरूम ट्री का व्यूँ तो यह था हमारे फ्र्स्ट फ्लूर का 3D इंटिरियर वाक्थ्रू अब मैं आपको दिखा देता हूँ हमारे रूफ्टॉप का व्यूँ जो की कॉमन सर्विसेस के लिए यूज होगा यह आजाता है हमारा रूफ्टॉप जो की फुल्ली कवर्ड रहेगा तो यह था हमारा 3D इंटिरियर वाक्थ्रू अब मैं आपको दिखाने वाले हो हमारे घर का 2D प्लान तो यह आजाता है हमारे घर का 2D प्लान अगर आपको हमारे इस घर का डिटेल 2D प्लान चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिएगे नंबर पे हमें अब मैं आपको दिखाऊंगा हमारे इस घर का 3D प्लान तो अभी तक आप लोग देख रहेते हमारे इस घर का 3D इंटिरियर वाक्थ्रू और 2D प्लान अब मैं आपको दिखाने वाले हो हमारे इस घर का 3D प्लान तो सबसे पहले हम देखने वाले ground floor का 3D plan तो यह आजाता है हमारे ground floor का 3D plan यह आजाती है हमारी south facing road और यही से हमने entrance provide किया है और enter करते ही सबसे पहले आजाता है हमारा parking area और यही right तरफ आजाता हमारे outsiders के लिए एक toilet फिर आगे बढ़ते तो यह आजाता हमारे living area और यही से हमारा हर चीज connectivity है जो कि kitchen area में जाने के लिए है यह utility area में जाने के लिए है और यही से आजाता है हमारा space यह जो कि bedroom 1 के लिए हो जाता है और हमने यहाँ पे ground floor में common toilet प्रोवाइड किया है की interior use के लिए हो जाएगा तो यह था हमारे ground floor का plan अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ first floor का 3D plan तो first floor के 3D plan में हमने living area के उपर IRS का provision दिया है और यहाँ पे हमने front में भी एक lobby का provision दिया है आगे बढ़ते हैं तो यह आजाता हमारा bedroom 2 का area और यह आजाता है bedroom 3 और यह आजाता हमारा common toilet जो की second floor first floor का रहेगा तो यह था हमारे घर का 3D plan कैसा लागा हमें comment box में जरूर बताएं अगर आपको हमारे इस घर का 2D plan चाहिए तो description box में देगे नंबर पे हमें contact जरूर करें और अगर आपको कोई suggestion या फिर आपको design चाहिए तो description box में देगे नंबर पे हमें contact जरूर करें thanks for watching guys